मुंबई, हिंदुस्तान का दिल और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कई बार से है इसकी शुरुवात हुई थी 1993 सीरियल बॉम ब्लास्ट से फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 ताज 26 ग्यार मगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बाकी था और इस वार को रोकने की जिम्मेदारी थी मुंबई आंटी टेर्रिस्म स्कॉर्ट के एक योधाकी मुंबई पुलिस पासपोर्ट पे रिलिजन देख कर गोली नहीं चलाती क्रिमिनल रिकॉर्ड देख कर ठोक दियो हमारी इंटेलिजन्स के हसाब से तुम्हारी तरह 40 लोग और हैं जो लशकर के स्लीपर सेल बन कर हिंदुस्तान में सालों से रह रहे हैं अभी उनका वक्त आया नहीं जब वक्त आएगा तुम्हें उन्हें ढूनने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुझे ढून लिया तेरे बाकी साथियों को भी ढून लेंगे 93 में एक टन आड़ी एक्स आया था जिसमें से सिफ चारसो किलो इस्तमाल हुआ और पूरा मुंबई हिल गया 600 किलो आज भी कही दफन है हिंदोस्तान ने मेरी किसमत पदली अब मैं हिंदोस्तान की किसमत पदल तुम्हें मेरे बच्चे बीवी अबो को सिंदा चला दिया उन लोगोंने हमानता हूं कि तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत था लेकिन तुमने भी तो सैकडो मासूमों की जाने ले ली उसका क्या रुप जाए जहन में और भी पुनीस आफिसेस अपना काम कर रहे हैं लेकिन कोई भी ड्यूटी के लिए अपनी बच्ची की जान खत्रे में नहीं रावता है इंटलिजन्स प्यूरो की थेयरी शायद सही है लशकर का अगला टारगेट मुंबई हो का सूरिया वो लो कब आएंगे यह में नहीं जानता पर वो आएंगे ज़रूर इस बार आएंगे ना तो देख लेंगे सालों को क्या करें सार शिवगर चले यह काम एक ही कमी न कर सकता है इधर अलग लेवल का धनली चल रहा है सार यह लोग साथ गाड़ी में बॉम फिट कियें जिस कोली से तू मरेगा उसके ओपर आइसा बड़े में लिखाओंगा Made in India अख्छा पबली को मालू है को आने वाला है तेरे को नहीं मालू गाड़ी ऐसा हमेशा घुमा की क्यों आता है और तू हर बार हेलिकॉप्टर पर क्यों लटकता है किसका ज्यादा बड़ा है इंट्री कोई फरक नहीं पड़ता है चलो अभी आप जानते हैं कोन है नाइम खान तीस साल इमानदारी से पुलिश के डूटी किया है इन्होंने और अब इनका बेटा अबास हमारे आंटी टेररिजम स्कौड का एक होनार आफिसर है ये है हिंदुस्तान के मुसल्मान है आफाहा पुल्च पुल् Thom